रेमेडी आपको मिल जाए या फिर कोई ऐसा फेशियल आपको मिल जाए जिससे कि आपका जो फेस है ग्लो करने लगे और चमकने लगे। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही फेशियल, ऐसी ही रेमेडी मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, जो कि आप करते हो तो बिल्कुल आपका फेस भी चमकने वाला है, चाँद की तरह आपका फेस भी चमकने वाला है, स्किन ग्लो करने वाली है। जी हाँ, आप कहीं भी जा रहे हो और आपके पास टाइम नहीं है कि आप जो है महंगे वाले फेशियल कराएँ या फिर पार्लर जाएँ, तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आज मैं आपके लिए बहुत अच्छा वाला फेशियल, बहुत अच्छी वाली रेमेडी लेकर आई हूँ, जो कि आप करते हो मात्र 15 से 20 मिनट में ही आपका चेहरा चाँद की तरह चमकने वाला है। आपके चेहरे की जो डलनेस है वो बिल्कुल ख़त्म होने वाली है, चेहरे पर जो कालापन है वो बिल्कुल ख़त्म होने वाला है, क्योंकि ये जो रेमेडी है बहुत ज़्यादा यूजफुल है और इंस्टेंट आपके फेस को गोरा करेगी, इंस्टेंट आपके फेस को निखारने वाली है और ग्लो भी लाने वाली है, हेल्दी आपका चेहरा रखने वाली है। तो देखिए, वैसे तो आप इसको हफ्ते में दो बार कर सकते हो या फिर आपको कहीं जाना है और आपके पास टाइम नहीं है कि आप जो है घंटों बैठ के अपने चेहरे को रगड़ें या फिर आप अपने महंगे महंगे जो प्रोडक्ट आपने ख़रीद रखे हैं उनको लगाएं। तो देखिए, आपको कुछ नहीं करना है, इस रेमेडी को लगाना है। मात्र 15 से 20 मिनट आपको अपने फेस को देनी है और आपका चेहरा बिल्कुल मेरी तरह ग्लो और हेल्दी होने वाला है। जी हाँ, बिल्कुल गारंटी के साथ मैं बोलती हूँ, ये रेमेडी आपको लगा लेनी है। ये रेमेडी आजकल बहुत ज़्यादा वायरल है, आपने देखा भी होगा। चलिए मैं बताती हूँ किसकी मैं बात कर रही हूँ। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले
पहले आपको खाली बाउल ले लेना है, आपको बाउल लेना है और उसमें आपको सबसे पहला इंग्रेडिएंट्स लेना है जो Fair and lovely हम लेने वाले हैं। जी हाँ, Fair and lovely आपको लेना है। कितना लेना है, ज़्यादा नहीं लेनी है आपको, मैं बताती हूँ आपको कितनी लेनी है। जितना कि हम करीबन आधे चम्मच से भी आधा चम्मच आपको Fair and lovely लेनी है। तो आप देख सकते हैं मैंने जो है इतनी ली है और ये इनफ है एक बार के लिए, ठीक है। आप ज़्यादा मतलब जैसे कि नेक एरिया पर लगा रहे हैं तब आप ज़्यादा इसको लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैंने जो है अपने फेस पर अप्लाई करनी है, आप अपने हाथों पर भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, दूसरी चीज़ आपको लेनी है एक चम्मच कच्चा दूध। एक चम्मच आपको कच्चा दूध लेना है, अच्छे से मिक्स करना है, ठीक है। अच्छे से आप इसको मिक्स कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है। और जी आप जो है आपको क्या करना है, आ, आप जो है इसमें दूसरी चीज़ लेंगे, वो है नींबू का रस। नींबू का रस आपको लेना है। देखिए मैं तो कम ले रही हूँ, आपका चेहरा बहुत ज़्यादा ख़राब है, आपके चेहरे पर बहुत सारी जो है दाग हैं, निशान है, पिगमेंटेशन है, तब आपको करीबन आधा चम्मच भर के लेना है लेमन जूस। और या फिर आप जो है ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हो तब आप एक चम्मच इसका जो है भर के लेंगे, यानी कि नींबू का भर के लेना है आपको, ठीक है। अच्छा, तीसरी चीज़ यानी कि तीसरी चीज़ आपको लेनी है, तीसरी जो चीज़ है वो है ग्रीसलिन। तो आधा से एक चम्मच आपको ग्रीसलिन भी लेनी है, क्योंकि सर्दी का सीज़न है और हमारा स्किन जो हमारी स्किन है वो ड्राई हो जाती है, तो आपको ग्रीसलिन ज़रूर से लेनी है। और पिंच भर के आपको लेनी है हल्दी, ठीक है। हल्दी आप किचन की ले सकते हैं या फिर कस्तूरी हल्दी है तो वेल एंड गुड है।
लेकिन मैं यहाँ पर जो है कस्तूरी हल्दी यूज कर रही हूँ, आपके पास नहीं है तो आप जो है किचन वाली हल्दी इसमें ऐड करेंगे। लेकिन हल्दी जो है आपको ज़्यादा ऐड नहीं करनी है, नहीं तो ये कलर छोड़ जाएगी, ठीक है। अच्छे से मिक्स करना है आपको। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, इस तरीके से आपको ये लिक्विड बना लेना है। आपको जो है इसको बना लेना है और इसको आपको लगाना कैसे है, अब लगाने बताते हैं हम, ठीक है। मतलब ये जो रेमेडी है बनकर तैयार हो गई है। जी हाँ, लिक्विड ही आपको इसको बनाना है, आपको इसको ज़्यादा थिक नहीं बनाना है, क्योंकि ये आगे मतलब जब हम अपने फेस पर अप्लाई करेंगे तो ये खुद पे खुद ही थिक हो जाएगी, ठीक है। तो अपने फेस को पहले तो आपको साफ़ कर लेना है, कुछ भी आपके फेस पर मेकअप वगैरह ना हो, अच्छे से साफ़ कर लें या फेस को वॉश कर लें, फिर जो है आप इसको अप्लाई करेंगे। इस तरीके को, इस तरीके से आपको लगाना है इसे <coughs> इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से पहले आपको इसको अच्छे से लगा लेना है। आप चाहें तो कॉटन की हेल्प से भी लगा सकते हैं या फिर आप फिंगर की हेल्प से या फिर ब्रश की हेल्प से भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं अपने फेस पर। इस तरीके से अच्छे से लगाना है। देखिए मैं जैसे लगा रही हूँ, मैं जो तरीका आपको बता रही हूँ सेम इसी तरीके से आपको लगाना है। आपको अच्छा रिजल्ट चाहिए ना, तो जैसे मैं बता रही हूँ आपको वैसे आपको उसको लगाना है। मैं जो है इसको एक हफ्ते से ट्राई कर रही हूँ और मुझे बहुत सुपर डुपर रिजल्ट मिले हैं। सच मानिए गाइस, मेरा फेस बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखा था और मुझे जो है अब एक दो शादी में जाना था, तो मैं जो है इसको लगा रही हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा रिज़ल्ट मिला है। अमेजिंग सुपर डुपर इसके रिज़ल्ट मिले हैं। इस तरीके से आपको लगाना है। तो देखिए पहले तो आप दो तीन मिनट इसकी अच्छे से पहले मसाज करेंगे, फिर मैं आगे बताती हूँ आपको क्या करना है। तो चलिए दो तीन मिनट आपको अच्छे से मसाज कर लेनी है या फिर पाँच मिनट आप अच्छे से मसाज करेंगे। तो चलिए मैं मसाज कर लेती हूँ कम से कम तीन से चार मिनट या फिर पाँच मिनट, ठीक है। तो देखिए मसाज हमारी हो गई है। अब आपको क्या करना है, अब आपको जो आपका रेमेडी बची हुई है इसको आपको लगाना है इस तरीके से अच्छे से लगा लेना है। आप चाहें तो इसमें आप थोड़ा सा एलोवेरा जेल डाल सकते हैं, पौधे वाला या फिर मार्केट वाला, ठीक है। वो आप इसको इस टाइम इस टाइम यानी कि जो हम डबल कोट कर रहे हैं तब आपको जो है एलोवेरा जेल मिलाकर अपने फेस पर आप लगा सकते हैं। लेकिन मैं जो है यहाँ पर नहीं लगा रही हूँ, आपको लगाना है तो आप लगा सकते हैं, अदरवाइज़ आप भी स्किप कर सकते हैं। अच्छा, एलोवेरा इसलिए है आपके फेस पर रिंकल्स पिंपल्स की प्रॉब्लम है या फिर आपकी स्किन जो है बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है तब आपको फ़ायदा करेगा, ठीक है। तो आप चाहें तो मिला सकते हैं, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। जैसे मैं लगा रही हूँ सेम ऐसे आपको लगा लेना है इस तरीके से।
ठीक है, इस तरीके से आपको लगा लेना है। अच्छे से आप चाहें तो एक कोड और लगा सकते हैं कुछ मिनट के बाद। तो देखिए मैंने जो है अच्छे से इसको अप्लाई कर लिया है, आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से अप्लाई कर लिया है। और अब जो है मैं इसको रखूँगी दस मिनट। ठीक है, दस मिनट के बाद आपसे मिलती हूँ और आगे बताती हूँ आपको क्या करना है। तो चलिए मिलती हूँ दस मिनट के दस मिनट हो गए हैं करीब करीब और मेरा फेस जो है ड्राई हो गया है और आपको थोड़ा ऐसा लग रहा होगा क्योंकि मैंने एक कोट और लगा लिया था ऑफ कैमरा। आपको क्या करना है, जैसा आपका फेस ड्राई होता है छः सात मिनट के बाद आपको दोबारा कोट कर लेना है। जितनी आपकी रेमेडी बचती है, जितने अच्छे कोट आप करोगे उतना ही रिजल्ट आपको मिलेगा, अमेजिंग सुपर डुपर। क्योंकि हमें जो है एक से डेढ़ घंटे में कहीं जाना है, यानी कि कहीं भी आप जा रहे हो पार्टी सार्टी में तो आपको जो है आधा एक घंटे पहले आप इसको कर लें तो आपको बिल्कुल नहीं नहीं पड़ेगी ब्लीच, फेशियल, डिटेन वगैरह कुछ भी कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी गाइस। आप खुद सॉफ्ट होने वाले हो क्योंकि ये रिज़ल्ट बहुत अच्छा देता है। तो चलिए अब मैं आपको रिज़ल्ट दिखाती हूँ आपके सामने। तो देखिए गाइस, आप देख सकते हैं स्किन बहुत अच्छे से ग्लोइंग बनी है, साफ़ हुई है। जितना भी फेस पर गंदगी, मैल, धूल वगैरह थी वो अच्छे से साफ़ हो गई है और स्किन बिल्कुल दूध की तरह चमक रही है। तो इसी तरीके से आपको इस पैक को, रेमेडी को, फेशियल को, जो आप कह लें, तो इसको आपको करना है। अभी मैं अपने फेस को प्रॉपर धोकर आपको रिज़ल्ट दिखाऊंगी कितना अच्छा रिज़ल्ट आया है। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपको अपने फेस को वॉश करने के बाद। तो देखिए गाइस, मैं अपने फेस को धोकर आ गई हूँ। आपके सामने आप मेरे पिंक ग्लो को देख सकते हो, निखार को देख सकते हो, बिल्कुल सुपर डुपर रिजल्ट इससे मिला है। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं, आपको बहुत ही सुपर डुपर रिजल्ट मिलने वाला है। मैं अपने फेस को साफ करूँगी। तो देखिए मैंने जो है अपने फेस को साफ़ कर लिया है और अब निखार भी आप देख सकते हो, फेस पर ग्लो भी बहुत अच्छे से आएगा। थोड़ा टाइम जैसे बीतेगा वैसे ही आपके फेस पर ग्लो भी आने वाला है और आपकी स्किन बहुत अच्छे से चमकने वाली। सब आपको जो है आपके फेस को देखकर दंग रहने वाले हैं। जी हाँ, बहुत गजब का निखार आपको मिलने वाला है। तो इस तरीके से आपको करना है। इसका जो रिजल्ट है बेस्ट है, हंड्रेड परसेंट इसका जो है रिजल्ट आपको मिलने वाला है। आप भी इस तरीके से इस पैक को, इस रेमेडी को लगा सकते हैं। हाँ, आपके जो एक्सपीरियंस है, आप इसको लगाओगे जब आपको रिजल्ट मिलेगा, आपको अच्छा रिजल्ट मिले तो आप मुझे अपना एक्सपीरियंस ज़रूर मेरे साथ शेयर करना कि आपको क्या कैसा रिजल्ट मिला है। और नीचे मैं जो है अपनी इंस्टाग्राम आईडी आपको बता रही हूँ, मेंशन कर रही हूँ, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर अपने जो एक्सपीरियंस है, आपका जो रिजल्ट है वो मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। और वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करना। चलिए फिर मिलती हूँ ऐसे ही प्यारी प्यारी यूजफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।